बनहारा में हुए मारपीट की घटना में सामिल, दूसरे पक्ष के लोग हमारे साथ हैं, आपने कुछ ही दिनों पहले भारल होते हुए एक वीडियो को देखा था, इसमें एक पक्ष की बात रखी गई थी, और आज हमारे साथ दूसरे पक्ष के लोग हैं, हम इनसे जनने का प्रियास करेंगे आखिर उस दिन हुआ क्या था और पूरी घटना को यह लोग अपने जवानी बताएंगे सबसे पहले क्या नाम वासर आपका तो आपके हिसाब से उस दिन क्या क्या घटना हुई थी उस दिन सरगटना यह हुई थी सारे च्छावजें हमारे यहां गाय दूने के लिए मनीला लाता गाय दू लिया उसके बाद कुछ ही बिनिट के बाद हमको पैखना जैसे बुझा और बाहर में पैखना था पैखना में वाल्टी रखे और उसका गेट चद्रा का आवाज किया यह लोग भगल में घात लाएकर बैटा हुआ था म इसको देखे नहीं जैसे ही हम पैखना के अंदर प्रवेश करना चाहते हैं रविंदर पासबार और उसकी पत्री चंद्रकला देवी मां बहन बेटी रोटी नाती नत्री जितना भी ता सब गाली रोज करते हुए रोडा इटा पत्थर उठा लेया हम भागने के प्रियास क ही और में लुके लुक्त खीछ खाच करके मार करकर घिरा दिया उससमय लगाव सारे साथ लन भागा बज रहा था और पत्री पी था सब लोग सोय हुए थे और को हैसा पुरा चाया हुआ था जब हला गुला हुआ तब दोर के मेरी पत्री आई और पत्री के साथ भी यो मार पिट किया हमारे कमर में इटाका काफी चोट है ये पंजरा में भी चोट है और इसके बाद ये देख लिए पेर को तोड़ दिया और चाय knapp distracting और कर दिया अप करने लगा आयदो नाटक करने लगा दोर्यव हो मैर दलकों हो दोके और ये पती टीन उलर्श पंस्वान तीनों लर्कां मेरे साथ मार पिट कर रहा था है और आँ अशना मेरा नाम सच्चिदा नंदलाल है तर है अशना explod screams in जैसा कि वेडियों में दिख रहा है पहला पक्ष ने बताया कि जमीनी विवाद है जमीनी विवाद ठीक है अपने जगह कानून नीत और प्यापुस्कोलर यह लेकिन मार्पिट अइसा सुनने में आता कि अक्सर होती रहती है तो इसका अंत क्या है और यह मार्पिट बरावर प्रश दिन की बात है हमको इसके पहले दूचारोज पहले काहा था दाली देते हुए कि तुम वीडियो कैमरा क्यों लगा तुम वीडियो कैमरा हटा लो या नीचे कर लो अगर नहीं तो तुमको ऊपर भेज देंगे हम सोचे अपनी सुरक्षा के लिए तुकि वीडियो का लगाना हमारी मजबूरी थी इसके पहले यह लोग हमारे दर्वाजे पर कोई भी समान डाता जैसे पंखा हुआ टीवी हुआ टेबूल हुआ कुर्शी हुआ बल्ब हुआ जो कुछ भी था यह हमारी को अतिति आते थे उनका साइकिल है या मोटर साइकिल है उस तुरत जो रोशन कुमार है और इनके लड़का जो है सराप प्यूते थे असील गाली देते थे रात में और हम दोनों पती-पत्नी स्थुन करके भी चुक्चाप बरदास करके रह जाते थे और उसके बाद यह काहत नहीं हटाने के हटाने के लिए जब हम नहीं अटाए तो यह लो पर चल नहीं पाते हैं जहां जाते हैं मार पिट करना शुरू कर देता है आप हमारे पास देता है किसी रूप में इतना भैप पैदा कि हुए है और इसलिए हम सोचे हम को को साथ देगा ही नहीं तो हम कहीं पर भी अपनी पंचायत हो या प्रसाशन को खबर करेंगे कि तो क्या होगा आप इसके सबूत के लिए मैंने मजबूरी मगसी सी कैमरा प्रेव प्र्रसा के लिए लगए और यह पके ब्ख्ष का कहना है की जमीनी विवाद हैं और इस विवाद को लेकर बराबर आपके दोरा केस किया जाता है यह इसमें कितनी सचाई है और साथ ही सा और आपने भी वहांन पूर्ट किया है तो क्या लगता है कि अलावा जो मारपीट अक्सर होती रहती है कि उसका भवी से हैं कि यह कई से खतम होगा इसके लिए कम से कम तो पूरे इलाके के करिकर बिस बिस गाओं के मुखिया सरपंज प्रोफेसर डॉक्टर इंजिनियर सारे लोगों को मैंने बुद्धी जीवियों को बुला करके पंचायत बुलाई और पंचायत में निर्ना लिया गया और पंचायत को पहले इमान लगता है जब निर्ना की बात आती है बसी ने भाग ज है इतना ही नहीं सर के अंत्रे साथि नहीं कैक इर्फान्मिया नाम का था और जो हमारे पंचायत में आया था उसको पहन करकर करके इतना जलील कि अंत में उसको जमीन बेश करके बागrob, बगलमे उसके जमीन के बगलमर पेर पौदारcha के है। उसका घ्ठोनी होने के जबरदस्ती जमिल लेना चाहा था नहीं दिया तो उसको भी प्रिसान की हुए हमारी इच्छा हमेशा सानती में राती है नहीं हम गाली गलोज करना चाहते हैं क्या करेंगे सर लोग परहें लिखें नोकरी चाकरी जब से रिटायर की हैं तब से मेरे साथ इस तरह की घटना घ दोफ्राइ से बहुत कपी दूरी मकान लेकर कि हमारे बच्चे भी वहां वहीं पर राते हैं यह मैं हम्मय और मेरी पत्री रहती है । कोई ने रहता है ह। हम शहां गरा लोग है और बूस्तव संग्या हैं प कि आछ बा zm.Noya सलगा है। लोग है मात्र एक ही घर है मेरा सर किसी तरह जिंद्गी जी रहा है ओठी बंद करके राते हैं रात में डर भाद कि आप लोगों से अपील करती है कि आप लोग संती और सवहादर को बनाए रखिए और मार्पीट आगे से नहीं करेंगे ऐसा हमारा अपील है तो आपका क्या एक्षा है कि किस तरह से आगे का कहानी या फिर आगे बढ़ पाएंगे आस्चर्ज की बात तो यह है सर आप जो कह स्पाइब आप लोग कहते हैं या परसासन काता है कहते है मैं अप्षा सापालन करता हूं अप्राय मुझे धंकिया मिल रही है कि तुम गौन छोर के चले जाओ नहीं तो हमको रंधारी टैक्स देते चले जाओ छैन से गजिना आ है तो नहीं तो तुम अगर ऊपर ऊपर का स किसी कैमरा नीचे नहीं किया तो तुमकोफ मुपर बेंगी पिर सान्ती के लिए हम तो मच्बूर लिया और जो कुछ भी बचा सब अपने बच्चे के पढ़ाय में लगाया मेरे पास कुछ नहीं कि लोग करोर पती लोग हैं और इनका धंदा भी गलत है और इतना पैसात कमा करकर के लोगों को उपर इतना दबाव बना हुए है कि कोई भी आदमी इनके खिलाब जाई नहीं स हुआ जो डॉक्तर का मेडिकल करा मीला जाता है इनका भाई जो किदार है जो परस्सासन का लाम मिल जाता है ये चारू तरफ से लोगों को जक्रे हुए हैं और इस लोगों को घुटन हो रहा है उसी घुटन में हम भी घुट रहे हैं करने के लिए आपका धन्यवाद और यही हम लोगों की अपील रहेगी कि सांती और सवहादर को देरे दिरे इसाई पहाल करने का प्लोग तर इतनी बात है इतनी बात तो जो है आप उस दिन की घटना को देखिए आप सारा चीज मैं यह आप से अग्रह करूंगा कि सी केमरा को कह जाए और खंगाल कि सारे घटनाओं को देखा जाए बेरे साथ इन्होंने क्या और यह बना करके मेरे साथ रहने पास इसी तरह से रंग दारी करकर के प्रैशान करकर दसों वीगा करने बनाय हुए करोनों के मालक है हमारी हैस्चत को देखा जाए इनकी हैस्चत को देखा जाए बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने बात अपनी तश्कता से रखी है